सीमांचल की बेटी शादमा ने आज पूरे सीमांचल के साथ साथ पूरे बिहार वासियों को शादमा कर दिया। जी हां, हम बात कर रहे हैं Jokihat काशीबाड़ी की रहने वाली Shadma Shaukat की, जो BPSC में ऑडिट ऑफिसर बन गई है। BPSC ने जब ऑडिट ऑफिसर का रिजल्ट निकाला तो पूरे सीमांचल वासी खुशी से झूम उठे। जी हां, हम बात कर रहे हैं इस Shadma Shaukat की, चूंकि शादमा मतलब खुशी और पूरे सीमांचल को इन्होंने खुश कर दिया है। यह वही शादमा है जो इससे पहले अब तक अकाउंटेंट के कार्य पर कार्यरत थी। जी हां, मैं हूं अफरोज मासूम और आप देख रहे हैं Sachchi Baat Media. Sachchi Baat Media में हम आपको आज बताएंगे कि अभी जो आज रिजल्ट आया BPSC का ऑडिट ऑफिसर का, उसमें किस तरीके से एक Jokihat की रहने वाली Shadma Shaukat, जिन्होंने अपना रिजल्ट क्लियर कर लिया है, यानी कि वे जनरल कैटेगरी में उनका जो रैंक आया है वो सतहत्तरवां रैंक आया है। और Shadma Shaukat शुरू से पढ़ने में लगनशील रही है। शुरुआती पढ़ाई उनकी अररिया के मिडलैंड पब्लिक स्कूल में हुआ, जिसके बाद दसवीं तक यहाँ से पढ़ने के बाद वो पटना चली गई। पटना में आ, इंटरमीडिएट की पढ़ाई की, उसके बाद फिर पटना यूनिवर्सिटी से ये बीकॉम की। बीकॉम के बाद ये बीएड करने लगी, बीएड की, उसके बाद फिर एमकॉम भी की। उनके बाद Shadma Shaukat BPSC का ना सिर्फ पीटी, उसके बाद Mains भी कंप्लीट करती है। दुर्भाग्यपूर्ण इंटरव्यू कंप्लीट नहीं कर पाती है, लेकिन ये अपनी हिम्मत नहीं हारती है। उनके बाद इनको मौका मिलता है बिहार के पंचायती राज विभाग में अकाउंटेंट का कार्य करने का। उनके बाद ये अकाउंटेंट का कार्य करने लगती है। दो तीन सालों से ये अररिया जिला के ही दो अलग-अलग प्रखंडों में अकाउंटेंट का कार्य की है, लेकिन साथ में ये अपनी पढ़ाई नहीं छोड़ी। इनका जो मकसद है BPSC कंप्लीट करने का, BPSC रैंक के अधिकारी बनने का, इनका इस सपना को इनका जॉब कभी भी आड़े नहीं आया। ये हमेशा जॉब करते हुए भी ये तैयारी करती रही। चूंकि अकाउंटेंट का काम इतना ज़्यादा होता है, रात से दिन तक इनको काम करना पड़ता है, लेकिन फिर भी इसी दौरान ये अपना कार्य, ये अपना कार्य को करते हुए अपनी पढ़ाई जारी रखी। जिनको पता है कि पंचायती राज विभाग में किस तरह की दिक्कतें हैं, पा-, खास करके अकाउंटेंट को उनके पास समय का कोई आधार नहीं है, कोई फिक्स समय नहीं होता है। अकाउंटेंट को पूरा चौबीसों घंटा किसी भी समय कोई भी पंचायत लेवल का जनप्रतिनिधि जाके उनसे काम करवाते हैं, किसी भी समय उनको जिला लेवल के अधिकारी उनको कभी भी फोन करके बुला लेते हैं। लेकिन इसी बीच ये अपनी पढ़ाई जारी रखी। BPSC का जो ऑडिट ऑफिसर होता है उनमें ये सतहत्तरवां रैंक लेकर के आ गई है। पूरा सीमांचल खुश है, चूंकि सीमांचल की बेटी ने जो कर दिया है वो यहाँ के बेटा लोग नहीं कर पाते हैं। सीमांचल की इस बेटी ने उन युवाओं को सबक सिखाने का प्रयास की है जो कुछ ही दिनों में झंडा लेकर के चलने लगते हैं और नीचे लिखते हैं युवा नेता। उन लोगों को ये सबक सिखाई है। Shadma Shaukat ने तो अपना मंजिल पा लिया। Shadma Shaukat को देख करके हम और आप खुश हो रहे हैं और खुश होना भी चाहिए। लेकिन आप जो वीडियो देख रहे हैं, क्या आपके पास वो क्षमता है? क्या आपके पास इतनी सहन शक्ति है कि बेटी को इतनी इजाज़त दी जाए कि वो इतना कुछ पढ़ सके? क्या आप इतना सहन कर सकते हैं? क्या आप बेटियों के लिए इतना कुछ कर सकते हैं जो Shadma Shaukat के परिवार ने जो इजाज़त दी उसे पढ़ने की, और इजाज़त मिलने के बाद उन्होंने बखूबी अपने परिवार को आज खुश कर दी। क्या आप चाहेंगे कि आपकी बेटी पढ़े? क्या आप चाहेंगे कि आपकी बेटी को भी इतना पर्याप्त मात्रा में समय दिया जाए? सीमांचल में ऐसा नहीं देखा जा रहा है, लेकिन जो ऐसी लड़कियां हैं जो निकल करके आ रही है, हमारे समाज का नाम रोशन कर रही है, इसी बीच कुछ लोग जागरूक हो रहे हैं, जागरूक होनी भी चाहिए। जिस तरीके से बिहार की सीमांचल की इस बेटी ने, Shadma Shaukat ने और शौकत अली की साहिबजादी Shadma Shaukat ने इस कार्य को अंजाम दिया है, उसी प्रकार से हमें और आपको भी चाहिए कि हमारी बेटियों को भी आगे करें, पढ़ाई लिखाई में उन, उनकी हिस्सेदारी उसे मिल सके। अगर आपको लगता है कि Shadma Shaukat ने हमारे सीमांचल के लोगों को खुश किया है और हमारी और आपकी बेटी भी इससे प्रेरित हो, तो आपको चाहिए कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि यह वीडियो उन सभी लोगों तक पहुंचे जो अपनी बेटियों को घर से नहीं निकालना चाहते हैं, जो अपनी बेटियों को पढ़ाने में कतराते हैं, जो अपनी बेटियों पर खर्च करने में कतराते हैं, और वो इनसे सबक ले। साथ ही साथ अगर आपको लगता है कि Shadma Shaukat को बधाई देकर के उनका मनोबल बढ़ाया जाए तो आप कमेंट करके उन्हें बधाई दे सकते हैं। बहरहाल आप हमारे साथ जुड़े रहिए। Sachchi Baat Media के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए, फेसबुक पेज को फॉलो करिए, ताकि असली बिहार के असली मुद्दे हम आप तक पहुंचाते रहें। धन्यवाद।